Hello everyone, how are you all, कैसे हो आप लोग? As you all know, NINJA JEE की सीरीज चल रही है अपनी। इसमें पार्ट वन, पार्ट टू ओवर हो चुका है। अगर तुमने अभी तक सॉल्व नहीं किया या वीडियो नहीं देखी है, तुरंत जाके देखे उसे। ये अपना रहेगा NINJA JEE 3। इसमें जो रहेगा, इसमें सीधे सीधे लिखा हुआ है साफ साफ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है तुम्हारे लिए, वो इस पर डिस्कस कर रहे होंगे, जिसमें कि ट्रिक्स के थ्रू भी सॉल्व हो सकते हैं ये, करेक्ट। तो make sure NINJA JEE 1 and JEE 2 देख लो, उसकी एक प्लेलिस्ट हमने बना दी है प्रॉपर तुम्हारे लिए ताकि ईजी रहे। जैसे WBJEE की प्लेलिस्ट थी, वैसे ही अपन ने क्या किया, NINJA JEE की प्लेलिस्ट बना दिया ये। अब इसकी पीडीएफ वगैरह कहाँ मिलेगी सर, ये नोट्स वगैरह रहेंगे तो वो कहाँ मिलेंगे सर? काफी सारे स्टडी मटेरियल है, वो कहाँ एक्सेस होता है सर? उसके लिए Telegram channel है, कहाँ पे है? वो एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अटैच्ड है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करो, कमेंट बॉक्स में मैंने पिन कर दिया, उस पर जाके ज्वाइन कर जाओ। ज्वाइन ही नहीं, साथ ही साथ जितने तुम्हारे फ्रेंड्स हैं उनको सभी को ज्वाइन करवाओ, शेयर करवाओ ये। अब दूसरी एक और चीज क्या होता है कि हम पूरी वीडियो लेंथ हम लोग देख लेते हैं, बट एक लाल बटन भूल जाते हैं अपन। क्या होता है, पूरा देखते गए फिर अपन भूल गए। ये मेक श्योर उसे सब्सक्राइब करके रखे ताकि तुम्हारे जितने भी JEE NINJA JEE की सीरीज आए तुम्हारे लिए बहुत बेनिफिशियल हो और तुम तगड़े से JEE फोड़ फाड़ दो ये बिल्कुल। इस बार ये टारगेट लेना है कि बेहतरीन से बेहतरीन कॉलेज में अपन को जाना है, जो हमारा ड्रीम कॉलेज है। ये स्टार्ट करते हैं सीरीज के साथ, और मेक श्योर जो भी पुराने जो थे वो पूरा कंप्लीट करना, और इसको तो तुम देख ही सकते हो, पुराने भी जरूर कंप्लीट कर लेना, तुम्हारे लिए बहुत फायदेमंद रहेगा, और अपने फ्रेंड्स को भी जरूर बता देना इसके बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं अपन सीरीज के साथ। सबसे पहली चीज आती है NINJA JEE के लिए, अगर हमें टॉपिक वाइज अगर कुछ चाहिए अपने पास, तो ये हमारे पास कुछ पेड कोर्सेज है, उसके भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है ये। अब इसमें तुम्हें 300 जो आ जाएंगे क्वेश्चंस मिल जाएंगे इसमें बेहतरीन तरीके से ये, और उसके बाद तुम्हें 100 तो तुरंत मिल जाएंगे, बाकी तुम्हारे पास जो रहेंगे वो शेड्यूल वाइज है वो, तो तुम्हें पास शेड्यूल वगैरह सब उसमें गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तुम्हें क्रैश कोर्स चाहिए तो क्रैश कोर्स भी है, दोनों चाहिए साथ में तो काफी सारा तुम्हारे पास क्वेश्चन आ जाते हैं। लगभग समझ लो 1000 करीब तुम्हारे पास क्वेश्चन का कंटेंट आता है। यहाँ पे तुम्हें डीपीपी वगैरह मिल जाएगी, साथ ही साथ यहाँ पे नोट्स भी मिल जाएंगे। डीपीपी सिर्फ क्रैश कोर्स वाले पार्ट में आ रही होगी, तो वो भी तुम्हें मिल जाएगी, नोट्स मिल जाएंगे तुम्हें, और वीडियो लेक्चर, और क्या चाहिए, मजेदार सब बिल्कुल धमाकेदार चीजें हैं ये। तुरंत तुम्हें एक्सेस की अगर तुम एफर्ट कर सकते हो। बाकी अगर तुम्हें लगता है कि यार मैं लखनऊ के पास में हूं और मैं क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकता हूं ऑफलाइन वाला, तो ऑफलाइन वाला वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसे नहीं देने तुम्हें, पैसे कहीं नहीं लगने बचे। मैथोजोनिक, इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गूगल फॉर्म है, उसमें अटैच करा देना, ठीक है, उसमें भर देना अपने बारे में। जो भी लखनऊ का कैंडिडेट है या आस पड़ोस लखनऊ, गोंडा, जितने भी जगहों के हैं तुम, गोरखपुर, कहीं के भी हो, आए ज्वाइन किए। 20 मई से स्टार्ट हो रहा है धमाकेदार। फिजिक्स का पेपर रहेगा, जिसका फिजिक्स पेपर रहेगा उस दिन अपन इंट्रोडक्शन पार्ट करेंगे। 21 मई से जबरदस्त तरीके से अपन लगने वाले हैं इस पे। ये JEE फोड़ना है, है ना? तो अगर तुम हो तो तुम आ सकते हो, यहाँ पे ऑफलाइन होगी। अब स्टार्ट किया जाए नियम कानून के साथ, क्वेश्चन नंबर वन के साथ, एक बेहतरीन से सवाल के साथ। पहले तुम ट्राई करोगे और देखोगे तुम्हारे कितने सही थे, वो तुम कमेंट करके बताओगे सर मेरे नौ सही थे, आठ सही थे, दस सही थे ये, और हैशटैग JEE फोड़ना है। Start with question number one तुम्हें दिख रहा है, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है यार ये, बहुत ज्यादा वाला है। If the normal at the ends of the LR of an ellipse passes through the extremities of the minor axis, then the eccentricity of the ellipse is। समझ में आ रहा है सर? समझ में नहीं आता हमें ये सब तो चीजें, हमारे पास तो ये पल्ले नहीं पड़ते क्या चल रहा है ये। सबसे पहली चीज आती है कि देखो इलिप्स के लिए ना नॉर्मल की इक्वेशन जरूर याद रखना, पॉइंट फॉर्म में होती है। आज से, आज से ये याद रखेंगे सर अपन, A square x by x one. देखो ये इतना सब चीजें यहाँ पे तुम्हें ध्यान थोड़ा रखना पड़ता है। B square y by y one is equal to आ जाता है A square minus B square, या फिर आ जाता है A square into E square. बढ़िया तरीके से यह चीज आ गई, बस अब खत्म कर दिया तुमने, ये याद रख लिए। अगर तुम्हारे पास जैसे मान लो तुम्हारे पास नॉर्मल में जैसे मान लो इलिप्स के लिए लिख रहे हैं, यही चीज अगर हमें सर हाइपरबोला के लिए लिखनी होती तो तब क्या आ जाता, बस यहाँ पे प्लस बन जाता और यहाँ पे प्लस बन जाता, धमाकेदार यही चीजें आती हैं। देख रहे हो, हो गया ना, पॉइंट फॉर्म में तुमने रेडी कर लिया। अब वो बोल रहा है जो पॉइंट फॉर्म में अपन को लिखना है वो एल आर के लिए लिखना है। एल आर लिखा हुआ है देखो एल आर, अरे सर ये एल आर क्या होता है? एल आर के कोऑर्डिनेट होते हैं जो कि फोकस से पास करते हैं, वो कोऑर्डिनेट होते हैं plus minus A comma plus minus B square by ये। अच्छा अच्छा ये होता है ये, तो बस इसको अब चपकाना है जहां पे एक्स वन वाई वन है, ये इसी पॉइंट के लिए लिख रहे हैं तो इसको चपका दिए। जैसे ही चपकाओगे देखो यहाँ पे आ जाएगा A x by E minus, फिर इसको बस रखना है ये A Y is equal to, यहाँ पे आ जाएगा A square into E square, इस तरीके से ये। अब बोल रहा है कि ये जो इक्वेशन है बोल रहा है माइनर एक्सिस से पास करेगी, कैसे पता चला? ये देखो ellipse will passes through the extremities of the minor axis. अब माइनर एक्सिस क्या होता है? जीरो कॉमा बी या तो फिर जीरो कॉमा माइनस बी, इस तरीके से होता है ना। तो तुम किसी को भी चपका दो जो तुम्हारे मन में आ रहा है, zero comma B zero comma minus B, वो बैलेंस कर जाएगा। चलो माइनस बी वाला कर लेते हैं, जीरो कॉमा माइनस बी। और जैसे ही तुमने चपकाया यहां हुआ जीरो, हुआ ना जीरो, ये चपकाते ही इसको क्या आया जीरो, ये चपकाते ही क्या आया, ये बन गया ए बी के बराबर। तो A B is equal to क्या आ गया, ए स्क्वायर ई स्क्वायर। तो ए को काट पीट दो, ए को क्या बोले, काट पीट दो। काट पीट करने के बाद क्या आ जाएगा, बी इक्वल टू ए का स्क्वायर। बी को ए को नीचे लेते आओ, फिर यहाँ पे स्क्वायर करो। अब स्क्वायर करो ना यार, ये जैसे ही तुमने स्क्वायर किया देखो क्या होता है ना, अपने पास बी स्क्वायर ए स्क्वायर में रिलेशन आता है। अच्छा अच्छा सर, क्या हमें ये सब रट्टे मारने होते हैं? हाँ यार दोस्तों, ये कुछ कुछ चीजें तुम्हें याद रखनी पड़ेंगी। ये B square equal to A square into one minus E square, चपका दिए स्क्वायर करके, तो one minus E square equal to E की पावर फोर। अब इस इक्वेशन के बाद आंसर देखना बस, अब ई की power four plus E square minus one. अच्छा आप यहाँ पे, ओहो यहाँ पे बैठे हैं आप, ये ये है ये।
है ना। आगे का भी इसमें पार्ट आ जाता है, कभी कभी तुमसे पूछेगा व्हाट इज द इसेंट्रिसिटी, तो यहाँ से क्या करना, इसेंट्रिसिटी भी निकाल लो, क्योंकि, क्योंकि इसके आगे मान लो ई पूछ लिया ऑप्शन में, अभी तो जैसे इक्वेशन पूछ लिया तुमसे ई पूछ लिया, फिर तुम क्या करोगे इसी को ई स्क्वायर के टी लोगे, ऐसा आगे आंसर क्वेश्चन आ सकता है, इसीलिए हर एक चीजों के लिए अपने को मेंटली रेडी रहना है। ये देख लो हम निकाल दे रहे हैं ये, तो ये आ जाएगा minus B plus minus under root of B square minus four A C upon two A, negative वाला आएगा नहीं पॉजिटिव वाला आएगा, तो ई स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, under root of five minus one by two, फिर अंडर रूट लगा लो। क्या हमें सर ये रट लेना, हाँ यार ये रट लोगे तो जबरदस्त हो जाएगा, है ना। क्या क्या चीजें रटे हैं, अरे नक्शा देख लो इसका नक्शा, ये सवाल कहीं से चुराया गया था एक्चुअली, ये अंडर रूट के अंदर under root of five minus one by two है ना, जमे जहाँ समझ आ रही चीज है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये पी वाई क्यू है, ये पी वाई क्यू, या तो इक्वेशन याद रखो या फिर ये ई की वैल्यू ये, क्योंकि अब ये ई की वैल्यू आएगी, अब आना होगा तो अब इस सवाल में कुछ हो सकता है तो ई की वैल्यू का आ सकता है ये, करेक्ट। ये इक्वेशन को क्या करना है, रट लेना है, बहुत काम की इक्वेशन है ये। इससे WBJEE में भी सवाल आया था, कई लोगों का छूट गया था पीवीएस या 1999 का, ये तो अभी रिसेंट के पीवाईक्यू से अपने के देख सकते हो, ये याद रखना है। ये क्या याद रखेंगे, यस सर अब याद रखेंगे नेक्स्ट बार से ये, ठीक है। अब नेक्स्ट पार्ट ये, ये ऐसा पीवाईक्यू है महानता वाला, पता नहीं कितने बार आया होगा, हमें भी नहीं पता, ये गिनती नहीं कर पाया एक्चुअली इतने बार आया है ये। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, ये एक्स कर लेना बच्चे यहाँ पे, A x square plus two B x plus C is equal to zero, D x square plus two E x plus F equal to zero, और ये कॉमन रूट इतने बार आया कि हमें भी नहीं याद है, इतने बार आ चुका है ये। Very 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 important part ये, एक बार देख लो इस सवाल को, है ना, फिर उसके बाद से नेक्स्ट टाइम कभी भी देखे तो आंसर लगाना, ये मेथड समझ जाओ, क्योंकि अगर तुम ये फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो ये सवाल में गड़बड़ी हो जाती है। अगर तुमने ये फर्स्ट टाइम देख रहे हो, पहले कभी देखा है तो ये सवाल बन जाएगा, इसलिए हम फर्स्ट टाइम अब तुम देख रहे हो तो अच्छी बात है, पहली बार भी देखा है, बाद में भी देखे थे अपन, तो कोई बात नहीं, फिर से अपन देख लेते हैं। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है A B C R N G P, है ना, लिखा हुआ है A B C R N G P, तो A B C R N G P तो चप्प से ये इधर चपका देना है इसको, ये देखते ही चपका दी तुरंत, ये देखते ही अंदर से ये फीलिंग आ रही है। अब बोल रहा है इक्वेशन, इन दोनों की इक्वेशन में कॉमन रूट है, तो पहले क्या करते हैं ना, इसमें डी निकाल के देखते हैं। जब हम डी निकालते हैं तो देख रहे हो पता क्या आ रहा है, four B square minus four A C. अच्छा अच्छा, इससे क्या होगा, यहाँ पे तो अपन B square equal to A C किया था, तो डी की वैल्यू क्या आ गई, अरे जीरो आ गई, ये तो आ गई ना जीरो। कैसे zero, B square equal to A C वहां रख दिए, four B square minus four A C. Sir अगर डी जीरो आ गया तो फिर रूट तो एक ही आ जाएगा, जो कि एक ही रियल रूट होता है, क्योंकि भाई डी जीरो आ रहा है तो एक ही रियल रूट होता है ना, तो क्या आ जाता है माइनस बी प्लस माइनस, ये तो डी तो जीरो ही हो गया, अंडर रूट डी आता है अपॉन टू ए, है ना, तो ये क्या आ गया, एक्स की वैल्यू क्या आ गई माइनस बी बाई ए, मतलब एक ही रूट है जो कि माइनस बी बाई ए है, आने चाहिए थे दो बट एक ही रूट आ रहा है, क्यों, क्योंकि डी की वैल्यू जीरो आ गई। इसको यहाँ पे यूज किया गया ये, कई बार क्या होता है कि हम ना कंडीशन लगा लेने लगते हैं कॉमन रूट वाली, A one C two minus A two C one upon, sir school में पढ़े थे, मतलब अपने टीचर ने पढ़ाया था A one B two minus A two B one, वो लगा लगा के पागल हो जाते हैं अपन, समझ रहे हो। ये देखते ही नहीं है अपन, ये चक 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 से चालू कर देते हैं अपन ये। अब सीधे यहाँ पे रखना है, ये सीधे इसकी वैल्यू को उठा के रखना है इसको B minus B by A square को, क्योंकि कॉमन रूट है ना, तो ये रूट इसको सेटिस्फाई करेगा। तो आ जाएगा two into minus B by A plus F, और ये वैल्यू आ चुकी है इज इक्वल टू जीरो ये, ठीक है। यहाँ पे क्या आ चुका है बी स्क्वायर, देखो ऊपर में यहाँ पे, यहाँ पे आ चुका है बी स्क्वायर, है ना। तो इस बी स्क्वायर को क्या करो, ए सी लिख दो, ताकि ए और ए कैंसिल हो जाए। तो ये कितना आ जाएगा D into C by A. देखते जाना कैलकुलेशन वाले पार्ट को, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसलिए बहुत ध्यान से देखेंगे, रिपीटेशन की वेरी हाई चांसेस है ये। Plus F is equal to zero. यहां से क्या करो, सी को नीचे ले आओ, सभी से नीचे ले आओ, तो ये आ जाएगा D by A minus two E upon B into A C plus F by C is equal to zero. अब जो ए सी दिख रहा है ना बच्चे, उसको चपका दो। सर क्या चपका दे, बी स्क्वायर और क्या चपकाओगे, तो ए सी की वैल्यू आ जाएगी बी स्क्वायर, तो ये बी और ये बी कैंसिल हो गया। ओ वाओ वाओ चीज आ चुकी है अभी ये, D by A minus two E by B plus F by C is equal to zero. अब क्या देख के अंदर से कुछ फील आ रहा है, अंदर से, अंदर से, अंदर से कुछ फील आ रहा है sir, D by A E by B F by C are in A P. नक्शा देख लो, कभी कभी ये पूछेगा, कभी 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 उनको मन करता है A by D B by E C by F, उल्टा लटका देगा, फिर क्या आ जाएगा, एच पी आ जाएगा। शक्ल देख लो इसकी, शक्ल, शक्ल देख लो, ऐसी शक्ल है क्योंकि घूम रही है, तो मैं देखते ही शक्ल देखी, अरे ये तो सर ने कराया था, ऐसे वहां पे जाके सीधे ऐसे जाना है वहां पे, है ना। शक्ल देख लो इसकी, क्योंकि ये शक्ल बहुत बार मिल चुकी है, ये शक्ल मिली नहीं है बट अब मिलने स्टार्ट करेगी अब ये। अब ये शक्ल, ये शक्ल पता नहीं कितने बार तुमने देखी होगी ये। सर ये रीजनिंग का देख के तो बहुत डर लगता है, और रीजनिंग के सवाल तो सर बच्चे तो है, मेरे दोस्त तो सर सेकंड्स में बना लेता है, मैं कैसे बनाऊं इसको, मैं तुम्हें बता देता हूं, तुम भी आज सेकंड से बना लोगे इस टाइप के सवाल। ये देखो होता क्या है ना, चीजें क्या है इसमें, देखो पहले तो अपन को ये पढ़ लेना, सवाल, सवाल को पढ़ेंगे ना, ये हमेशा जब भी क्वेश्चन आएगा ये फॉल्स वाला आएगा हमेशा। अब क्यों, क्योंकि इसके ट्रूथ टेबल में जो है एक ही बार फॉल्स आता है एक्चुअली। जब इसकी हम ट्रूथ टेबल बनाते हैं ना पी इंप्लाइज क्यू वाले की, तो उसकी जब ट्रूथ टेबल बनाते हैं तो एक ही जगह फॉल्स आता है, ये ट्रू ट्रू फॉल्स आता है, ट्रू फॉल्स फॉल्स आता है, फॉल्स ट्रू ट्रू आता है, और उसके बाद फॉल्स फॉल्स भी ट्रू आता है। तो एक ही जगह जाके ना ये फॉल्स आता है, एक जगह आके, सिर्फ एक ही जगह पे ये फॉल्स आता है, बाकी किसी भी केस में ये फॉल्स नहीं आता ये। इसका मतलब क्या हुआ, कहना क्या चाह रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला बंदा, ये बंदा क्या है, ट्रू है, है ना, ये बंदा, ये बंदा ट्रू है, ये बंदा क्या है, फॉल्स है, ये, ये बंदा फॉल्स है, ये बंदा ट्रू है, क्योंकि तभी वो फॉल्स आ सकता है फाइनल।
तो पी तक तो मिल गया ना, ट्रू है, तो पी ट्रू मिल गया, मतलब ये ऑप्शन ये ऑप्शन तो एलिमिनेटेड, एलिमिनेटेड। तो या तो फॉल्स फॉल्स आएँगे या तो ट्रू फॉल्स आएँगे। अब भाई साहब वहाँ पे लिखा है यू, यू, यू मतलब यूनियन की तरह चलता है। यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है ना वी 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 वी, तो फॉल्स यूनियन फॉल्स, तब आता है फॉल्स। अगर तुम ये करते हो फॉल्स यूनियन ट्रू तो ट्रू आ जाता है ये, समझ रहे हो? क्योंकि अगर ये और वाली कंडीशन हो जाती, कोई भी ट्रू होगा तो ट्रू आ जाता है ये। जैसे दोनों बार ट्रू है तो ट्रू आएगा ही, एक बार ट्रू आएगा तब भी ट्रू आएगा। तो बेस्ट ऑप्शन कोई दिख रहा है? बेस्ट ऑप्शन, बेस्ट ऑप्शन ये आएगा। क्या इसका सवाल इसी तरीके से आएगा? तुम जितने भी पीवाईक्यूज चेक करोगे, अगर इस टाइप की वैरायटी वाले होंगे वो हमेशा फॉल्स वाले आएँगे, क्योंकि एक ही फॉल्स ही बनता है ये। तो तुम भी ट्रिक सीख गए आज, तुम भी सेकंड्स में कर पाओगे ये। यूनियन वाले केस में हमेशा तभी फॉल्स आता है जब ये फॉल्स हो। अब वी वाला जब बंदा होता है तब अपने पास जो है, अपने पास वो ट्रू फॉल्स है तो सभी में फॉल्स आता है। वो जब ट्रू कब आता है? जब वो दोनों ट्रू होते हैं तब ट्रू आता है ये, है ना। तो देख सकते हो ऑप्शन से भी तुम चीजें कर सकते रहे। और ये, ये ऐसी सीरीज है आजकल ये घूम रही है डबल समेशन की, घुमा रहा है तुम्हें, बस ये परेशान कर रहा है। अगर तुमने मेरे प्रीवियस वीडियोस भी देखे होंगे तो ये मिला होगा तुम्हें। ये इसको कैसे लिखते हैं पता है? देखो अभी हम इसको कितने सेकंड में बनाएँगे, कितने सेकंड में बनाएँगे सर? तीन, तीस, तीस भी नहीं, बहुत ज्यादा, दस सेकंड बस कर लेते हैं अपन। इस बंदे को ऐसे लिख लो, थोड़ा ज्यादा अच्छा दिखेगा। ये बंदा जो है ज्यादा अच्छा दिखेगा ऐसे करके। सर ऐसे कैसे लिख दिया आपने? भाई इसको तोड़ो, ट्वेंटी सी के, ट्वेंटी सी के, ठीक है, ऐसे करके लिख सकते हैं। फिर यहाँ प्रॉपर्टी लगाओ, कौन सी property? NCR will be equal to NCN minus R. ये अब ऐसे लिखने से क्या फायदा होता है पता है? जब भी तुमने ऐसे लिख दिया, ऊपर वालों को ऐड करना है, नीचे वालों को ऐड करना है और खत्म करना है। ऊपर वाले कौन बंदे बैठे हैं? ओ वाओ, आप ऊपर वाले हैं, फोर्टी हो जाएगा। आप नीचे वाले हैं, ऐड करिए, ट्वेंटी आ गया। कहाँ है आंसर? ये आंसर खत्म कर दिया तुमने। ओहो सर ऐसे होता है क्या? ऊपर वालों को ऐड, नीचे वालों को ऐड। अगर कोई बंदा बच गया तो माइनस में तुम्हें दिखेगा, ऑप्शन से खुद ही पता चल जाएगा। जैसे मान लो कोई बंदे में यहाँ पे कहीं पे माइनस लिखा होता, मतलब एक टर्म मिसिंग है, फिर जैसे मान लो यहाँ से के इक्वल टू जीरो से नहीं स्टार्ट करके वन से स्टार्ट किया, फिर एक टर्म मिसिंग है तो जीरो वाले को माइनस करना पड़ेगा हमें, अगर होता तो, तो ऑप्शन से ही तुम्हें पता चल जाता ही है। ऊपर वालों को ऐड, नीचे वालों को ऐड, ये सारों को देखो, सबको लगाते जाओ, जीरो डालो, वन डालो, टू डालो, नीचे वालों को ऐड, ऊपर वालों को ऐड, है ना ट्रिक जमा के जा जमजम। ये आना वाला है सवाल, ये सवाल, ये जो इंटीग्रेशन का एक्चुअली इसका मेथड होता है, कई बार घूमता हुआ सवाल है ये। ये, ये तुम्हें कईयों बार मिलेगा सवाल, ये, ये वो सवाल देखना जो कईयों बार मिलते हैं, चांसेस आर वेरी हाई जो आएँगे। ये, ये बहुत मेहनत लगती है बच्चे इसके लिए, बस तुम्हारी एक छोटी सी मेहनत चाहिए, बस वो सब्सक्राइब वाला बटन जो है वो हो जाना चाहिए और सबको फ्रेंड्स को शेयर होना चाहिए, बस इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। इसके अलावा तो सिलेक्शन तो चाहिए, वो तो परमानेंट है ये। दूसरी चीज ये है ना, अब इस सवाल को कैसे तुम करने वाले हो पता है, कैसे करने वाले हो पता है, पता है, पता है, पता है।
अरे सर हम तो पढ़े थे यार, ध्यान नहीं आ रहा है, अभी बताते देखो। X माइनस वन की पावर थ्री बाई फोर और x प्लस टू की पावर फाइव बाई फोर। सबसे पहली चीज क्या करते हैं पता है, पहले चेक करना होता है। क्या चेक करना होता है, इन दोनों का सम क्या टू आ रहा है? हाँ आ रहा है सर, टू मतलब इन दोनों का सम करो एट बाई फोर टू के बराबर आ जाएगा। जब भी ये सवाल आया, जब भी ये सवाल आया तो क्या करोगे, जो ये वाला थ्री बाई फोर है ना, एक्स माइनस वन की पावर थ्री बाई फोर, यहां पे इसको स्क्वायर बनाने की कोशिश करेंगे। अब इसको स्क्वायर कब बनेगा, जब इसमें थ्री बाई फोर एक्स्ट्रा आ जाए। क्या कहना चाहते हैं सर, हमें समझ में नहीं आ रहा। देखो अभी इसको ऐसे लिख सकते हैं, x माइनस वन की पावर थ्री बाई फोर ऐसे करके x प्लस वन की पावर थ्री बाई फोर, गजब कर दिया बताओ। अब उसके बाद x प्लस टू की पावर फाइव बाई फोर और थ्री बाई फोर, एक थ्री बाई फोर ये वाला भी आएगा ना, तो स्क्वायर बन गया। अब ऐसे क्यों लिखे, क्योंकि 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 आंसर आ चुका है इसीलिए। कैसे, इसको t रखेंगे, किस बंदे को, इसको x minus one upon x plus one. यही हमेशा टेक्निक चलेगी। सबसे पहले फ्रैक्शन में देखोगे, अगर ये आ रहे हैं तो क्या करोगे, लटकाओगे, मतलब ऐड करोगे, या तो इसमें फाइव बाई फोर ऐड करो, इसमें थ्री बाई फोर ऐड करो, बस ये लॉजिक। इसके बाद इसमें क्या करना है, you by we rule से डिफरेंशिएशन करना और सीधे उड़ता हुआ बंदा है ये, x minus one upon x plus two, sorry sorry यहाँ पे x plus two, sorry sorry x plus two, ये इसको डिफरेंशिएशन करेंगे तो d t is equal to आ जाएगा one into x plus two minus sign के साथ x minus one upon x plus two का स्क्वायर और डी एक्स आ गया, आ गया ना। तो ये क्या आ गया अपने पास, ये तो थ्री डी एक्स आ गया, तो ये कितना आ गया डी टी बाई थ्री, ओ हो वेरी गुड। तो ये आ चुका है d x upon x plus two का स्क्वायर आ चुका है। ये क्या ये चपकाना है? अरे सर चपका दीजिए, जीवन चपका हुआ है हमारा, बस अब खत्म कर दिया तुमने डी टी अपॉन टी की पावर थ्री बाई फोर। और ये क्या है, थ्री भी था सर, डी एक्स में कौन रखेगा उसको, बस अब इंटीग्रेशन आता है अपने को। हाँ सर सड़े पड़े तो हैं बचपन में, इसका इंटीग्रेशन t की power n plus one upon n plus one, oh wow, one upon one plus one plus c, क्या आंसर आ गया? अब तो आ ही चुका है, अब बस फोर बाई थ्री यहाँ पे है और यहाँ पे टी की वैल्यू थी, है ना। अब तो I think क्योंकि थोड़ा सा इंटीग्रेशन में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, तुम सोच रहे होगे sir we are legends, we will differentiate the options, है ना, ऐसा कुछ सोच रहे होगे, दिमाग में चल रहा होगा, सही बात है ये। X minus one upon x plus two, ठीक है, देख लो ऑप्शन में कोई भी पड़ा होगा, इन्होंने बोला है, अरे अरे आप यहाँ पे थे, अरे अरे यहाँ पे थे आप, तुम तो लेजेंड हो, तुम सोच रहे होगे हम ऑप्शन को करेंगे सर डिफरेंशिएट, हमें एक जगह ट्रिक सीखे थे सर, सारे क्वेश्चन अपन कर सकते हैं जितने भी इंटीग्रेशन के, सारे को ऑप्शन को डिफरेंशिएट करके कोई भी निकाल सकते हैं अपन। करिए इसको, तब तक तो JEE का एग्जाम जो है शायद ओवर हो जाएगा, कम से कम जो है तीन चार साल लग जाएगा इसको करने में अपने को, है ना। ऐसे काम नहीं करना है वहां पे, ये ट्रिक अपने जेब में रखना है, ये, ये ट्रिक लगानी है। ये देखो नई ट्रिक आ गई, ऐसे सैकड़ों सैकड़ों सवाल पाओगे, ये सैकड़ों सवाल। ये कॉन्ट्रा पॉजिटिव नाम से क्लियर होना चाहिए, contrapositive, contrapositive, contrapositive. If I reach the station in time then I will catch the train. P implies Q. अगर ऐसा है इसका कॉन्ट्रा पॉजिटिव निकालना है, क्या कॉन्ट्रा पॉजिटिव, तो ये होता है negation of Q implies negation of P. ये क्या होता है इसका कॉन्ट्रा पॉजिटिव। क्या बोले कॉन्ट्रा पॉजिटिव, क्या बोले कॉन्ट्रा पॉजिटिव, क्या बोले कॉन्ट्रा पॉजिटिव। क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि पचास बार आता है इसलिए आते हैं, बोल रहे हैं कॉन्ट्रा पॉजिटिव। तो क्या करना है, जो उस साइड में बंदा बैठा हुआ है उधर पे आप निगेटिव होइए यार, क्योंकि आप निगेटिव होते हैं। इस साइड में जो बैठा हुआ बंदा है, I will catch the train, I will not catch the train, मैं ट्रेन नहीं पकड़ूंगा। फिर बोल रहा है then I will not reach the station. ये देखो इसका निगेटिव यहाँ पे, मैंने बोला इसको इधर लेके आओगे तो निगेटिव लगाओ, उसको उधर ले जाओगे तो निगेटिव लगाओ। ये देखो यहाँ पे पड़े, समझ में आ रही बात? क्या आप कॉन्ट्रा पॉजिटिव हो, कोई भी सवाल तुम बना लोगे? इधर वाला बंदे को इधर लेके आओ निगेटिव लेके, ये बंदा को उधर निगेटिव लेके, इधर वाले बंदे को निगेटिव लेके, इसको लेके निगेटिव लेके। क्या ऐसे सवाल जितने भी वाई करोगे आज जाके करना आज, ठीक है, इसको सारे को करना जितने भी कॉन्ट्रा पॉजिटिव वाले आए, जो जो हमने बताया था पी इंप्लाइज क्यू, बहुत कुछ तुम्हें सीखने को मिलेगा। ये आती है रैंक, ये शायद अपन ने वेस्ट बंगाल JEE वाले टाइम पे भी तुम्हें बताई थी ट्रिक, वापस ट्रिक बताते हैं मदर की। तुम क्या करोगे, सचिन की निकालना, सचिन की तुम आज जाके निकालोगे, मदर की मैं निकालूंगा, सचिन की तुम निकालोगे, अपने अपने जो है जितने भी तुम्हारे जो है, अ, वर्ड्स हैं सभी के लिए तुम आज निकालोगे। सबसे पहले मैं निकालूंगा मदर के लिए, M O T H E R. सबसे पहला काम क्या करोगे, सबसे पहला काम पता है क्या किया जाता है? सबसे पहला काम, सबसे पहला काम किया जाता है अल्फाबेटिकली सबको नंबरिंग दी जाती है, E F G H I J K L M N O P Q R S T O P Q R S T. Sir ये आता है अपने को, तो ए बी सी डी तो बचपन में मैंने पढ़ी थी। ए बी सी डी आती है ना अपने को, नहीं आती? हो no, A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T, numbering कर दी बस सर, अब, अब बस आंसर आएगा। पता है जैसे ही तुमने नंबरिंग कर दी अब देखो आंसर आएगा। वो तुम्हें बनाना है, ये हम बना रहे हैं। थ्री से छोटे नंबर्स वन एंड टू, टू लिख दो, फोर से छोटे नंबर टू लिख दो, सिक्स से छोटे नंबर इस साइड में देखो ना, इधर साइड में थ्री, टू से छोटा नंबर वन, वन है ना, जीरो एंड जीरो। इसके बाद क्या करना है, zero factorial, one factorial, two factorial, three factorial, four factorial and five factorial. उसके बाद क्या करना है, सभी को सिर्फ मल्टीप्लाई कर देना। जैसे तो मल्टीप्लाई करते हो तो इसकी वैल्यू आएगी टू फोर्टी।
इसकी वैल्यू आएगी 48, इसकी वैल्यू आएगी सिक्स थ्री जो एटीन, ठीक है, इसकी वैल्यू आएगी 2 और बाकी क्या तो जीरो आ जाएगा। और तुम सभी को जब तुम ऐड करते हो 240 plus 48 plus this will give you a 308, सबको ऐड कर देना 308। तो जो मदर की रैंकिंग आने वाली है वो क्या आएगी, 309। क्या करेगी, 309। This is a P by Q. Sachin का कौन निकालेगा, तुम। तो सचिन का निकाल के देखना इसी तरीके से जो मैंने लॉजिक बताया बिल्कुल उसी तरीके से। ये सवाल ये देख के इंटीग्रेशन का बहुत ही बढ़िया सवाल है जो कि आया था। इसमें अपन, अ, जो है कंसेप्ट यूज हो रहा है आजकल, आजकल ये कंसेप्ट चल रहा है कौन सा, differentiation by cancellation method, integration by the cancellation method. सबसे पहली चीज इससे क्वेश्चंस को करते कैसे हैं, ये पहले इसको मल्टीप्लाई वगैरह कर लो, देख लो कैसा बढ़िया बन जा रहा है कि नहीं। यहाँ पे आ गया, ये देख के जब भी बहुत बड़े बड़ी चीजें दिख रही ना, इसका मतलब हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन बाय कैंसिलेशन मेथड लगेगा। टैन क्यूब एक्स, फिर देखो यहाँ पे आएगा साइन की power four into three x, ठीक है, उसके बाद आएगा two into sec square x, ठीक है, ये आ गया, सही है। उसके बाद यहाँ पे, यहाँ पे क्या आ गया, थ्री टाइम्स ऑफ टेन की पावर फोर एक्स, ठीक है। उसके बाद साइन सिक्स एक्स को भी ओपन कर लो ताकि वो उसके साथ मल्टीप्लाई हो जाए, तो ये आ जाएगा टू की power of sine cube three x, okay, और ये आ जाएगा कॉस थ्री एक्स, क्योंकि मैंने ना इसको ओपन कर दिया बच्चे, साइन सिक्स एक्स को two sine three x into cos three x, फिर एक तो ऑलरेडी था यहाँ पे और दो यहाँ से आ रहे हैं, बस इसको ओपन किया। अरे बाप रे, इतनी सारी चीजें ये, अब बस अब आंसर लाने की देरी है, ये देख के बहुत ही घबराहट सी हो रही है, बट आंसर जो आएगा बिल्कुल चुटकियों में आएगा। बस देखते जाना क्या कर रहा हूँ इंटीग्रेशन बाय कैंसिलेशन में। एक ऐसी चीज ढूंढनी है जो यहाँ पे डिफरेंशिएशन मिल रहा हो इसके, मतलब हम लोग ने जैसे ये पढ़ते हैं ना d of d x by u dot v, तो उसमें आता है ना u dot d v by d x, फिर क्या आता है v dot d u by d x. तो हमें ना ये लगाना है, ये कुछ ऐसा कुछ करना है कि यहां से पकड़ के इसका डिफरेंशिएशन यहां मिले, यहां से पकड़ के यहां मिले ये। तो यहाँ पे ना टेन की पावर फोर एक्स मिल रहा है मेरे को, देखो क्या हमें इसको डिफरेंशिएशन करने आता है, आता है सर। तो वहां पे आता है four tan cube x, four tan cube x tan sec square x. Tan four x का डिफरेंशिएशन क्या आता है, टैन क्यूब एक्स और sec square x, but four की जरूरत पड़ेगी तो ठीक है four multiply four divide, four multiply four divide. अब एक काम करते हैं, इसको डिफरेंशिएशन करते हैं, किसको, इसको। तो इसको जब डिफरेंशिएशन करोगे तो क्या आ जाएगा अपने पास, यहाँ पे जो आएगा थ्री था ही, ठीक है, थ्री वाला पार्ट है, साइन की पावर फोर थ्री एक्स, साइन की पावर फोर थ्री एक्स, इसको डिफरेंशिएट करो तो क्या आता है, इसको जब हम डिफरेंशिएशन करते हैं तो क्या आता है, four sine cube x three x into cos three x into three, ऐसे आता है। तो क्या ये सब अब उपलब्ध है ही अपने पास? सर ये तो उपलब्ध है, ये, ये तो उपलब्ध है, ये चीजें उपलब्ध है और थ्री भी उपलब्ध है यहाँ पे। सर यहाँ पे तो टू लिखा है बट चाहिए था फोर, ठीक है, टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड, टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड, खत्म कर दिया तुमने, कर दिया ना खत्म। अब बस हो चुका है। ध्यान से देखो, बहुत सारी, क्योंकि बारीक से चीजें चल रही ना, तो हमें मिल चुका है बस आंसर, हमने आंसर ढूंढ लिया है। ये बंदा का डिफ्रेंशिएशन यहाँ पे पड़ा है, देखो ये, ये और ये तीन चीजें, तो मतलब ये एक पैटर्न ये मिला, एक पैटर्न वहां पे पड़ा हुआ है ये, और ये टू तो एडजस्ट होगा क्योंकि टू बाई फोर है ना, तो एक वन बाई टू तो बचेगा, उधर भी देखो वन बाई टू बचेगा, बाकी सब खिसक जाएंगे, ये सारे बंदे चले जाएंगे, सिर्फ वन बाई टू यहाँ पे बच जाएगा ये, और वहां पे भी सिर्फ वन बाई टू बचेगा। तो क्या बचेगा देखो, पता है क्या बचेगा सर? बचेगा तो बहुत कुछ, अब क्या बताएं आपको। वन बाई टू ये बच रहा है डिफ्रेंशिएशन, और बहुत तगड़े सोचना बचे, सोचने की बारी है, देखो सोचना बहुत जरूरी है यहाँ पे। टेन की पावर फोर एक्स है, ठीक है, उसके बाद क्या है पता है, साइन की पावर फोर थ्री एक्स, ओहो वेरी गुड सर, साइन की पावर फोर थ्री एक्स, क्या आंसर आ गया? बस आंसर लाना है तुम्हें, पाई बाई सिक्स और पाई बाई थ्री है। अब क्या करोगे, अब यार ये उड़ा देते हैं सर, डिफ्रेंशिएशन इंटीग्रेशन है, उड़ा दो। उड़ाने के बाद क्या करोगे, यहाँ पे पाई बाई थ्री रखोगे, तो बस अब पाई बाई थ्री रखो, तो आ जाएगा टेन की power four into pi by three, फिर उसके बाद आ जाएगा साइन की पावर फोर इंटू पाई के बराबर three into pi by three minus, उसके बाद माइनस साइन के साथ टेन की power four into pi by six, उसके बाद साइन की power four into three into pi by six, और बाकी तो वन बाई टू तो सर रखना ही है अपने को, ये वैल्यू के बाद यहाँ पे वन बाई टू तो रखना ही है ये। अब देखते हैं सर माइनस में आंसर जाएगा, पता है क्यों सर, हमें पता चल गया क्योंकि ये वैल्यू जीरो होने वाली है, क्योंकि साइन पाई है ना, तो ये जीरो हो जाएगा। ओ नो, ये वैल्यू वन आ जाएगी सर, ठीक है। अब ये आ गया टेन ऑफ जो आ गया तुम्हारे पास थर्टी डिग्री आ गया, तो वन बाई रूट थ्री की पावर क्या आ जाएगा, वन बाई रूट थ्री की पावर क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा, तो वो कितना आता है नाइन, नाइन और टू कितना आएगा एटीन। अरे wow sir, wow wow, answer is minus one upon eighteen, ये है ना जबरदस्त। ऐसे सवाल भी आ रहे हैं क्योंकि तुम्हें पता होगा JEE में जो आता है एवरेज पेपर जो से अप ही आता है मैथमेटिक्स का पेपर। अगर हम बिलो एवरेज पढ़ के जाएंगे सिर्फ एनसीईआरटी के प्रॉब्लम्स, तो वहां पे हम बेसिक वाली प्रॉब्लम्स भी नहीं कर पाएंगे। ऐसी प्रॉब्लम्स आना बहुत जरूरी है, ये कंसेप्ट्स को आना, कैसा डिफरेंशिएशन, एक बंदा इधर एक बंदा इधर, कभी भी बड़ा बड़ा कुछ प्रॉब्लम दिख रहा है, बड़ा सा टेन की पावर फोर टेन की पावर थ्री, मतलब फिर ये पक्का लॉजिक लग रहा होगा ये, किसे हम क्या कहते हैं इंटीग्रेशन बाय कैंसिलेशन मेथड। ऐसे और भी क्वेश्चंस आएंगे तो तुम्हें और क्लैरिटी आएगी, इसको ढंग से करना है, फिर सॉल्यूशन देखना, फिर मजेदार बात है यार ये। ओ वाओ, कल हमने ये सवाल बताया था कि नहीं, याद करो, टू वाले में ये क्वेश्चन हुआ था, चेक करो चेक करो चेक करो। Locus of the foot of the perpendicular, P Y Q, सारे पी वाई क्यू दिख रहे हैं। Foot of the perpendicular drawn from the focuses upon arbitrary tangent, याद आ रहा है हमने बोला था ऑक्सिलरी सर्किल, अरे सर याद आ गया, x square plus y square equal to four, option पड़ा एक minus one upon root three.
कौन हो सकता है? हो तो बहुत सारे सकते हैं, ऑप्शन देखना पड़ेगा ना कौन सा हो रहा है। नहीं ये करेगा, नहीं ये करेगा, नहीं ये करेगा, ये करेगा, बस। कल ही बताए थे कि नहीं, आ रहा है ना डायरेक्ट, बोल रहे थे S P one plus S P two B square वाला ही बताए थे, एक ये प्रॉपर्टी बताई थी, सारा दिमाग करते रहो, है ना। ये सारी पी वाई क्यू है ये। अब ये, ये जो पी वाई क्यू है, क्या ये तुम ट्राई करोगे? क्योंकि ये दसवां नंबर है, ये तुम ट्राई करोगे। This is your homework, this is your homework, homework. Comment करोगे कि सर मेरा क्या आंसर आया। दसवां नंबर इज होमवर्क। बताइए, नौ क्वेश्चन सर आपने निकल लिए, अगली बार इसको डिस्कस करेंगे अगर तुमसे नहीं हुआ होगा। डेफिनेटली कमेंट करना कि सर ये आया था, ये काफी कुछ तुमने सीखा, समय का पता भी नहीं चला, इतनी सारी चीजें सीख गए, समय जो है बिल्कुल सर कट गया, कट गया कि नहीं समय, और तुमने चीजें भी नॉलेज भी ली और पहुँच भी गए अच्छे कॉलेज में, टेंशन फ्री रहो बिल्कुल। अब इसके बाद यू विल फाइंड, देखो आ, जो भी बच्चा जो है कि मतलब इसके नोट्स वगैरह के लिए हमने बता दिया था, इसके जो नोट्स रहेंगे वो Telegram channel में आएँगे। चैनल कहाँ पे है सर? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। सर उसके लिए बस टेलीग्राम डाउनलोड करना पड़ेगा और ज्वाइन कर लो वहाँ पे, बढ़िया से नोटिफिकेशन वहाँ के ऑन रखना। कई बार क्या होता है हम ज्वाइन कर लेते हैं, इतने सारे चैनल ज्वाइन कर लेते हैं कि हमें और नोटिफिकेशन ऑफ करने पड़ते हैं। उसी चैनल में ज्वाइन पे जो तुम्हारे लिए बहुत हेल्पफुल हो, पता लगा मूवी आगे के ये सब चैनलों में ज्वाइन कर लिए, वो सब बाद में देख लेना ना, वेब सीरीज वगैरह मूवीज वगैरह बाद में देख लेना ही। अभी जो पढ़ाई का टाइम है, जो बच्चा अभी एफर्ट कर सकता है NINJA JEE series chapter wise, तो वो इसमें एफर्ट कर सकता है, तो उसको ले लिए। काफी सिंपल वे में बढ़िया पढ़ते रहे, सब कुछ सिंप्लीफाइड वे में रहेगा, बेस्ट तरीके से रहेगा। बाकी अगर कोई जैसे मान लो कि लखनऊ आना इंटरेस्टेड है, जो कि तुम्हारा बीस मई से कोर्स स्टार्ट हो रहा है, ऑफलाइन सेंटर पे है, किसमें ऑफलाइन सेंटर में फिजिकल अपन पढ़ रहे होंगे साथ में बिल्कुल, है ना। तो मेक श्योर वो मैथोजोनिक में तुम ज्वाइन कर सकते हैं। लखनऊ एड्रेस वगैरह सब तुम्हें मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फॉर्म भर देना तो उसमें तुम्हें कॉल आ जाएगा, ठीक है। चलते हैं अपन, फिर मचाना है। Till that all the best to the everyone. Hashtag JEE Purna.